आज हम wordnet का अभ्यास करने वाले हैं, बट उससे पहले आपको कुछ बेसिक चीज़ों की जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम सबसे पहले ये समझते हैं कि सिमेंटिक एनालिसिस का मतलब क्या होता है। सिमेंटिक एनालिसिस में जो वर्ड सिमेंटिक होता है उसका मतलब होता है द स्टडी ऑफ मीनिंग, और सिमेंटिक एनालिसिस एक टेक्स्ट का मीनिंग फाइंड आउट करने का प्रोसेस होता है। अब ये जो टेक्स्ट का meaning semantic analysis find out करता है, ये वो मीनिंग नहीं होता जो हमें समझता है, ये वो मीनिंग होता है जो कंप्यूटर को समझता है। अब अगर आसान भाषा में इस चीज़ को मैं आपको समझाने जाऊँ तो मैं ये बताऊँगा
कि सिमेंटिक एनालिसिस की मदद से एक टेक्स्ट का मीनिंग क्या है ये कंप्यूटर समझ सकता है। या इसे आप ऐसे भी कह सकते हो कि सिमेंटिक एनालिसिस कंप्यूटर को एक टेक्स्ट को अंडरस्टैंड करने की पावर देता है। अब हम ये समझते हैं कि एम्बिग्यूटी का मतलब क्या होता है। एम्बिग्यूटी का मतलब होता है अगर सपोज फॉर एग्जांपल एक वर्ड के मल्टीपल मीनिंग्स निकल रहा है तो इस चीज़ को एम्बिग्यूटी कहा जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर सपोज मैंने आपके सामने एक सेंटेंस रखा, give me that baseball bat, तो अभी यहाँ पे इस सेंटेंस में जो बैट वर्ड है उसका मतलब एक वुडन ऑब्जेक्ट भी हो सकता है और उसका मतलब एक उड़ने वाला मैमल यानी कि बेसिकली चमगादड़ भी हो सकता है। तो यहाँ पे एक वर्ड के मल्टीपल मीनिंग्स निकल रहा है, तो इस चीज़ को एम्बिग्यूटी कहा जाता है।
अब जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि सिमेंटिक एनालिसिस की मदद से कंप्यूटर एक टेक्स्ट का मीनिंग आइडेंटिफाई कर सकता है, तो अभी सपोज़ हमारे पास एक टेक्स्ट है और ये जो टेक्स्ट है उसके अंदर एम्बिग्यूटी है, मतलब बेसिकली इस टेक्स्ट के अंदर एक ऐसा वर्ड है जिसके मल्टीपल मीनिंग्स निकल रहे हैं। अब यहाँ पे सिमेंटिक एनालिसिस की मदद से ही कंप्यूटर समझ सकता है कि ये टेक्स्ट कहना क्या चाह रहा है या इस टेक्स्ट का मीनिंग क्या है, राइट। बट ये टेक्स्ट तो एम्बिगुअस है, इस टेक्स्ट में तो एम्बिग्यूटी है। तो अभी इस सिचुएशन में क्या होता है, इस सिचुएशन में सिमेंटिक एनालिसिस सबसे पहले उस टेक्स्ट को डिसएम्बिगुअस करता है। मतलब सिमेंटिक एनालिसिस सबसे पहले उस टेक्स्ट के अंदर की जो एम्बिग्यूटी है उसको हटाता है या उसको निकालता है और उसके बाद आगे का प्रोसेस किया जाता है जिससे उस टेक्स्ट का मीनिंग फाइंड आउट हो सके। तो अभी यहाँ पे जब सिमेंटिक एनालिसिस उस टेक्स्ट के अंदर जाता है एम्बिग्यूटी दूर करने के लिए, और जब उसको फॉर एग्जांपल वो वर्ड मिलता है जिसके मल्टीपल मीनिंग्स है, फॉर एग्जांपल बैट, तो अभी यहाँ पे उसको कैसे पता चलेगा कि बैट मतलब वुडन ऑब्जेक्ट वाला बैट या बैट मतलब उड़ने वाला मैमल। तो यहाँ पे wordnet का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि wordnet के अंदर बहुत सारे वर्ड्स होते हैं और उनके मीनिंग्स भी होते हैं। मतलब बेसिकली wordnet एक डिक्शनरी ही है और उसी की मदद से जो सिमेंटिक एनालिसिस है वो ये आइडेंटिफाई कर पाता है कि मल्टीपल मीनिंग्स में से उस कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से उस वर्ड का मीनिंग कौन सा है।
ठीक है। और इससे वो एम्बिग्विटी सॉल्व हो जाती है एंड जो हमारा सिमेंटिक एनालिसिस है वो आगे का प्रोसेस आसानी से कंटिन्यू कर सकता है। और आगे भी wordnet का इस्तेमाल किया जाता है सिमेंटिक एनालिसिस के द्वारा, क्योंकि at the end of the day wordnet के अंदर बहुत सारे वर्ड्स होते हैं और उनके मीनिंग से होते हैं, और जो सिमेंटिक एनालिसिस है वो कम्प्लीटली मीनिंग के साथ ही डील करता है। लाइक उसकी पूरी कहानी मीनिंग से शुरू होती है और मीनिंग्स पे ही ख़त्म होती है। और इसलिए wordnet को तुम सिमेंटिक एनालिसिस का जीवन साथी भी घोषित कर सकते हो, ठीक है, या मान सकते हो। अब यहाँ पे जो सिमेंटिक एनालिसिस है वो एक टेक्स्ट की एम्बिग्विटी दूर कैसे करता है वो एक अलग बात है, उसके ऊपर हम अगला वीडियो बनाने वाले हैं। बट अभी मैंने आपको ये बताया कि wordnet का इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है, ठीक है, वो जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सबसे पहले। अब हम wordnet के ऊपर जंप करते हैं, अब हम wordnet को समझते हैं। देखो, सबसे पहले तो तुम्हें ये समझना पड़ेगा कि wordnet एक डिक्शनरी है, मतलब बेसिकली डिक्शनरी है, और इस डिक्शनरी में बहुत सारे वर्ड्स होते हैं और हर एक वर्ड की डिफरेंट कैटेगरी होती है। मतलब अगर सपोज मैंने डक सर्च किया तो यहाँ पे duck can be taken as noun and duck can be taken as verb also. तो बेसिकली डक इस वर्ड की ये दो डिफरेंट कैटेगरीज है। अब अगर मैंने डक को नाउन कंसिडर किया तो उसके अंदर इसके चार मीनिंग्स है, और अगर मैंने डक को वर्ब कंसिडर किया तो उसके अंदर इसके चार मीनिंग्स है, यानी कि बेसिकली चार सेंसेस है। इसके अंदर मीनिंग को सेंसेस कहा जाता है, ठीक है, जैसे कि आप देख ही सकते हो। तो बेसिकली wordnet डिक्शनरी ये होता है।
अब हम wordnet के बारे में कुछ पॉइंट्स पढ़ते हैं। देखो, सबसे पहला पॉइंट ये कहता है कि wordnet के अंदर total one lakh seventeen thousand seven hundred and ninety eight nouns होते हैं, eleven thousand five hundred and twenty nine verbs होते हैं, twenty two thousand four hundred and seventy nine adjectives होते हैं और four thousand four hundred and eighty one adverbs होते हैं। इस चीज़ को नोट करके रखना, या आप एग्जाम में भी लिख सकते हो एज अ पॉइंट, या आप मेरे नोट्स भी रेफर कर सकते हो, it's your choice. Second point says that कि wordnet की मदद से हम एक वर्ड के अलग-अलग रिलेशनशिप्स भी फाइंड आउट कर सकते हैं अलग-अलग वर्ड्स के साथ। इसका एग्जांपल देने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हाइपरनीम और हाइपोनीम का मतलब क्या होता है। देखो, एक होता है क्लास और एक होता है क्लास के अंदर के एलिमेंट्स। तो जो क्लास होता है उसको हाइपरनीम कहते हैं और क्लास के अंदर के एलिमेंट्स को हाइपोनीम कहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर सपोज मैंने तुम्हारे सामने दो वर्ड्स रखे, डॉग और एनिमल, तो अभी यहाँ पे एनिमल के अंदर डॉग आता है because dog is an animal, right. तो एनिमल के अंदर डॉग आता है और इसीलिए एनिमल हाइपरनीम होगा और डॉग हाइपोनीम होगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे इसका एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। क्या था हमारा पॉइंट कि wordnet के अंदर हम अलग-अलग वर्ड्स के अलग-अलग वर्ड्स के साथ रिलेशनशिप्स भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अभी अगर सपोज मैंने यहाँ पे डी ओ जी यानी कि डॉग सर्च किया तो मेरे सामने डॉग के दो कैटेगरीज आता है, नाउन और वर्ब। अगर सपोज मैंने नाउन कंसिडर किया, नाउन में जो पहला
सेंस है, यानी कि पहला मीनिंग है, वो है बेसिकली डोमेस्टिक डॉग। अब ये जो डोमेस्टिक डॉग है, अब अगर इसका किसी के साथ हमें रिलेशनशिप फाइंड आउट करना है तो हमें इस एस के ऊपर क्लिक करना पड़ता है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो डायरेक्ट हाइपोनीम, डायरेक्ट मेरोनीम, ये सब रिलेशनशिप्स आते हैं। हमें डायरेक्ट हाइपरनीम देखना है, मतलब बेसिकली डायरेक्ट हाइपरनीम के ऊपर क्लिक करके हम ये देख रहे हैं कि डॉग का हाइपरनीम कौन है। तो अभी यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे डोमेस्टिक एनिमल आता है, मतलब basically domestic dog is a domestic animal, okay. तो मतलब डोमेस्टिक एनिमल हाइपरनीम है और डोमेस्टिक डॉग हाइपोनीम है। अब अगर सपोज हमें और डीप में जाना है तो वो भी हम कर सकते हैं, मतलब डोमेस्टिक एनिमल का हाइपरनीम कौन है ये भी हम देख सकते हैं। तो उसके लिए भी हमें एस पे क्लिक करना पड़ेगा और एस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगेन हाइपरनीम आएगा। तो अभी डोमेस्टिक एनिमल का हाइपरनीम कौन है, एनिमल, क्योंकि एनिमल के अंदर डोमेस्टिक एनिमल आता है, राइट। तो ये सारी चीज़ें होती है। तो बेसिकली यहाँ पे हम क्या देख पा रहे हैं, हम यहाँ पे ये देख पा रहे हैं कि जैसे कि फॉर एग्जांपल डोमेस्टिक एनिमल और एनिमल के बीच में क्या रिलेशनशिप है, animal is a hypernym of domestic animal, ये रिलेशनशिप है। तो बेसिकली इस तरीके से wordnet के अंदर हम दो वर्ड्स के बीच में रिलेशनशिप क्या है वो देख सकते हैं। अब ये जो हाइपरनिम और हाइपोनिम रिलेशनशिप्स का एग्जाम्पल मैंने आपको दिया, ये बस एक एग्जाम्पल है। हम दो वर्ड्स के बीच में और भी बहुत सारे रिलेशनशिप्स फाइंड आउट कर सकते हैं wordnet के अंदर, जैसे कि फॉर एग्जांपल एंटोनिमी, सिनोनिमी, होमोनिमी, ये सब रिलेशनशिप्स भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। अब ये एंटोनिमी, होमोनिमी, सिनोनिमी क्या है, इन सब के ऊपर हमने वीडियो बनाया है जो आपको Playlist के अंदर मिल जाएगा। बट बेसिकली मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि हाइपरनिम और हाइपोनिम ये जो रिलेशनशिप्स है, ये बस मैंने आपको एग्जांपल बताया है। वैसे इन रियलिटी और भी बहुत सारे रिलेशनशिप्स दो वर्ड्स के बीच में फाइंड आउट किए जा सकते हैं।
अब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि वीडियो कैसा लगा, और ये हमारा Playlist है, इस Playlist में आपको इस सब्जेक्ट के सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। Thank you for watching video and have a nice day. Bye bye.